कथा है चतुर बहू, बूढ़ी सास और अवसानी माता। आइए कथा श्रवण करें। एक गांव में एक सास और बहू रहती थी। बहू अपने सास से बहुत ज़्यादा गुस्सा रहती थी, क्योंकि सास थोड़ा सा बूढ़ी हो चुकी थी, वह कुछ काम नहीं कर पाती थी। तो इस प्रकार से रहते रहते दोनों में कलह बनती जा रही थी। हमेशा बहू सास को ताने देती रहती थी कि आप अम्मा कुछ काम नहीं करती हो, आपसे कुछ नहीं होता, घर बैठी रहती हैं। अम्मा भी बेचारी लाचार थी, कुछ नहीं बोलती। एक दिन बहू ने कहा, अम्मा आप बैठी नहीं रह सकती हो, अब आप घर में हो तो कुछ काम आपको करना पड़ेगा। सास ने कहा, इस उम्र में मैं क्या कर सकती हूँ बहू, इस उम्र में अगर तुम मुझे रोटी नहीं दे पाओगी तो फिर क्या होगा मेरा, मैं कहाँ जाऊंगी, क्या काम करूंगी। तो बहू ने कहा, एक काम करिए, आप सुबह दूध बेचकर आया करिए पूरे गांव में, आपसे मैं एक महीने का हिसाब पूरा महीने के अंत में लूंगी। बेचारी सास अब सोचती रहती, इस उम्र में मैं सुबह सुबह दूध लेके पूरे गांव गांव गली गली कैसे जाऊंगी। सोचा कि चलो कोई बात नहीं, जाना तो पड़ेगा ही, अब लाचारी है, मजबूरी है तो जाना पड़ेगा। सुबह हुई, जल्दी डब्बा लेकर बहू ने भर दिया। बोला, दूध बेचकर आओ, जल्दी आ जाना दूध बेचकर, और महीने महीने आपसे हिसाब लिया करूंगी, अब आप घर में नहीं बैठ सकती हैं। सास जाकर एक पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गई। वहीं सोचने लगी बैठे बैठे कि इस बुढ़ापे शरीर में मुझे क्या क्या दुख देखने को मिल रहा है। देखिए, मेरी अपनी बहू ने मुझे घर में से ऐसे ऐसे ताने दे रही है कि घर में बैठकर खाती हो, अब मैं कैसे गली गली जाकर दूध बेचूं। इतना सोचते सोचते उसको एक दो घंटे बीत गए। वह मन में सोची कि एक काम करती हूँ, दूध को यहीं गिरा कर चली जाती हूँ, और दूध को उसी पीपल के पेड़ के नीचे डाल दिया और आ गई घर।
बहू ने भी कुछ नहीं बोला। उसने सोचा कि चलो पैसे ली होगी, लास्ट में महीने का हिसाब लूंगी। ऐसे ही चलते हुए सास का एक महीना पूरा बीत गया। अब वह दिन आ गया जब उसको हिसाब देना था। अब वह फिर से दूध लेकर चली गई और पीपल के पेड़ के नीचे बैठ गई और रोने लगी। बहुत ज़्यादा रोने लगी और बोलने लगी, अब मैं क्या करूं, कैसे घर जाऊं, बहू को हिसाब क्या दूंगी? जब मैंने कभी दूध बेचा ही नहीं तो मैं हिसाब कहाँ से दूंगी। पूरा दूध इस पीपल के पेड़ के नीचे डाल देती थी। उसके रोने की आवाज़ सुनकर वहां से अवसान मैया गुजर रही थी। उन्होंने देखा कि एक बुढ़िया रो रही है। वह आकर पूछने लगी, आप क्यों रो रही हैं? तो उस बुढ़िया ने कहा, मैं आपको क्या बताऊं, क्या आप मेरे दुख को दूर कर दोगी? बहुत कहने पर सास ने बताया, मेरी बहू मुझे बहुत ज़्यादा कष्ट देती है। तो अवसान मैया ने कहा, आप पूरी बात बताएं, बात क्या है? तो उसने बताया कि बहू मेरे साथ बहुत ज़्यादा गलत व्यवहार करती है। घर में बोलती है कि तुम बैठे बैठे क्या करोगी, कुछ काम वाम किया करो। तो मुझे सुबह सुबह दूध बेचने भेज देती है और कही है कि महीना होने पर तुमसे हिसाब करूंगी। अब मुझे हिसाब देने का नंबर आ गया। रोज़ तो मैं दूध बेच नहीं पाती थी। मेरे घुटनों में इतना दर्द होता है, कमर में दर्द होता है। तो मैं आती थी, इस पीपल के पेड़ के नीचे बैठ जाती थी और सारा दूध इस पीपल के पेड़ में चढ़ाकर चली जाती थी। अब वह दिन आ गया है जब मुझे अपनी बहू को हिसाब देना है। और बहुत जोर जोर से वह रोने लगी और बोली और बोलने लगी, आज मैं हिसाब कैसे दूंगी, आज तो बहू पता नहीं क्या कर जाएगी मेरे साथ। इतना सुनते ही अवसान मैया भी थोड़ा सा दुखी हुई। बोली, कोई भी बहू अपनी सास के साथ ऐसा कैसे कर सकती है? अवसान मैया ने कहा, एक काम करो, आप जितने भी पीपल के पत्ते हैं सूखे गिरे हुए हैं, आप लेकर उसे अपनी झोली में भर लो और अपनी बहू के आंचल में डाल देना। तो उस बुढ़िया ने कहा, अरे इस तरह करने से क्या मेरा दुख दूर हो जाएगा? तो माता ने कहा, हाँ जरूर हो जाएगा, और अगर तुम्हारा दुख दूर हो जाए तो तुम अवसान माता की पूजा जरूर करना, इसे भूलना मत। तो उस बुढ़िया ने कहा, ठीक है, मैं देखती हूँ। और उसने अपने आंचल में पूरे पत्ते समेट लिए और अपने घर चली गई। घर जाते जैसे ही पहुंची तो बहू ने देखा कि बुढ़िया तो आंचल में बहुत सारा कुछ लेकर आई है। तो बहू ने बोला कि क्या बात है, अभी हिसाब देने आ गई है क्या? तो सास ने कहा, हाँ ऐसा ही समझो बेटा, हिसाब ही है। तब बहुत ज़्यादा खुश हुई बहू, बोली, अरे वाह, इतना सारा रुपया पैसा ली है क्या? तो एक काम करो, अपना आंचल फैलाओ, मैं तुम्हारे आंचल में डाल देती हूँ। तो बहू खुशी के मारे अपना आंचल फैला देती है। बहू को उसमें खूब सारा धन दौलत, पैसा रुपया, जेवर सब कुछ निकला। तो वह बहुत ज़्यादा खुश हुई। एक महीने के दूध में इतना सारा रुपया कहाँ से, आपने कैसे किया? बुढ़िया भी बहुत ज़्यादा चकित रह गई कि मैंने तो पीपल के पत्ते डाले थे। बुढ़िया मन ही मन सोचने लगी कि लग रहा है अवसान माता ने दिया है। अब बहू माँ से पूछने लगी कि माता, इतने सारे पैसे कहाँ से आपको मिले? तो सास ने बहू को सारी कहानी सुनाई। बहू कहने लगी, कल से दूध लेकर मैं जाऊंगी। एक काम करो, आप मुझे बताओ क्या क्या आपने किया था, पूरा विधि सहित, मैं वैसा ही करूंगी, शायद अवसान माता मुझे भी दे दें। बुढ़िया ने कहा कि करके देख लो। अब सुबह हुई, वह बहू भी अपना दूध लेकर जाए और पीपल के पेड़ के नीचे चढ़ाकर चली आए। एक महीना बीत गया। तब बहू जाकर बैठकर रोने लगी, अब मैं दूंगी कैसे, क्या करूं? यह सुनकर अवसान माता आई और पूछने लगी, क्या हुआ? तो उसने झूठे बोल दिया कि मेरी सास मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करती है और मुझे बोलती है कि दूध बेचकर पैसे लेकर आओ, मैं क्या करूं? मैं दूध तो इसमें चढ़ा दी, अब क्या करूं? तो अवसान माता ने कहा, एक काम करो, पीपल का पत्ता अपने आंचल में भर लो और ले जाकर अंगने में रख देना। उसने कहा, ठीक है। खुशी खुशी वहां से लालची बहू भागते हुए आई तो आंगन में जैसे ही उसने पत्ते डाले तो देखा उसमें बिच्छू, सांप, दुनिया भर के जीव जंतु पड़े थे और उसकी तरफ दौड़ने लगे। तब वह अवसान माता के पास गई तो माँ ने कहा, तू अपने सास के साथ बहुत ज़्यादा गलत व्यवहार कर रही थी। वह बता रही थी उन्हें दो रोटी खाने को भी नहीं दे रही थी, इसलिए तुम्हारे साथ ऐसा हुआ है। तो वह बहू अवसान मैया से हाथ जोड़कर माफी मांगने लगी। माता बड़ी ही दयालु हैं, उसको रोता देखकर क्षमा कर दिया और कहा, अपनी सास की खूब सारी सेवा करो और अच्छे से घर में मिल बांट कर दोनों लोग रहो और गुरुवार आए तो अवसान माता की पूजा कर अवसान मैया की आरती करो और अवसान माता की कथा सुनो और लोगों को सुनाओ। बहू ने अपनी सास से माफी मांगी और घर में दोनों खुशी खुशी रहने लगे और विधिवत अवसान माता की पूजा अर्चना करने लगे।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।